यूपी में बीजेपी की सरकार बने अभी 10 दिन भी नहीं गुजरे कि विधायकों पर सत्ता का सुरूर चढ़ गया है। BJP विधायकों की जुबान अभी से बेलगाम हो गई है। योगी आदित्यनाथ ने सत्ता संभालते ही नेताओं को बिगड़े बोल से बचने की सलाह दी थी, लेकिन नेताजी हैं कि मानते ही नहीं। मुजफ्फरनगर के खतौली विधानसभा से नवनिर्वाचित बीजेपी विधायक विक्रम सैनी पहुंचे तो थे मंत्री सुरेश राणा के स्वागत के लिए, लेकिन उन्होंने मंच पर पहुंचकर जब बोलना शुरू किया तो बेतुके बयानों की झड़ी लगा दी। विधायक विक्रम सैनी ने कहा कि जो गौ हत्या करते हैं, मैं ऐसे लोगों के हाथ पैर तुड़वा दूंगा। विधायक जी की जुबान इतने पर ही नहीं रुकी, उन्होंने कहा कि जो व्यक्ति वंदे मातरम बोलने में संकोच करता हो या भारत माता के नारे लगाते हुए जिसका सीना चौड़ा ना होता हो, उसके भी हाथ पैर तुड़वा दिए जाएंगे। जब सैनी लगातार मंच से विवादित बयान दे रहे थे तो बीच में ही उनका भाषण रुकवा दिया गया। बता दें कि मुजफ्फरनगर दंगों के आरोप में विक्रम सैनी को जेल भी जाना पड़ा था। सीएम की हिदायत के बाद भी बीजेपी के विधायकों के बिगड़ैल बोल नहीं रुक रहे हैं। उनके विवादित बयान सुनकर तो यही लग रहा है कि उन्हें सीएम साहब का भी कोई खौफ नहीं, मतलब है तो सिर्फ सत्ता की धमक दिखाने से। देखते रहिए DB Live.